Hello dear students, welcome to ATP, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब की J&N 2019 की preparations बहुत अच्छी चल रही होगी So guys, आज हम देखने वाले एक बड़े ही interesting topic को कि जो molecular formula आपको मालने जी कोई given है और molecular formula की help से आपको various structures organic chemistry में draw करने होते और students के साथ often ये problem आती है कि कोई structures या तो ज़्यादा बन जाते हैं या कम बन जाते हैं तो उस बारे में हम बात करने वाले हैं ये topic शुरू करने से पहले आपके लिए बहुत important information है कि जो ATP की online test series है that is AOTS for J&N 2019 उसके registrations have started and you can register now by the link given in the description of this video इस video के description में जो link दिया हुए उस पर आप click करें नीचे दिये हुए link पर आप उसको use करें और आप join कर सकते हैं तो चलिए start करते हैं पढ़ाई शुरू करते हैं मजा आएगा तो देखें सबसे पहले जैसे ही मालनीजी आपको कोई molecular formula दिया है जैसे कि मालनीजी यहाँ पर दिया है C4H10 यह बहुत ही simple example से हम start करेंगे और दिरे-दिरे level increase करने वाले है तो देखें C4H10 दिया है या कुछ भी आपको दिया है सबसे पहले आप इसका double bond equivalent निकालेंगे या degree of unsaturation एक ही बात होते है अगर आपको नहीं आदे तो वो होता है C plus 1 minus of H plus X minus N divide by 2 ठीक है या पच्छे से आना चाहिए X यहाँ पर होता है number of halogen N यहाँ पर होता है number of nitrogen H यहाँ पर number of hydrogen है and C is total number of carbon से न गिवन molecular formula जैसे कि C4H10 में अगर मैं देखूं तो C plus 1 की बात करो तो यहाँ पर आएगा 4 plus 1 minus of H यहाँ पर आएगा 10 divide by 2 so DB value will come out to be 0 अगर इसका double bond equivalent 0 है इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि ना तो इसके अंदर pi bond possible है और ना ही इसके अंदर ring possible है इसका मतलब यह जो compound है यह क्या है open chain saturated compound है it is an open chain saturated compound अब इसमें bond line का हम use करेंगे हम start करेंगे इस तरीके से बनाना 1,2,3,4 zigzag का use करेंगे अब इसके बाद धीरी धीरे सबसे लंबी chain के बाद थोड़ा chain को छोटा करेंगे अब chain का size यहाँ पर कितना होगी है 3 3 के बाद अब हम क्या करेंगे एक carbon हमारे पास बचा है उस carbon को methyl की form में हम बीच में लगाएंगे कभी भी condor में नहीं लगाएंगे क्योंकि अगर condor में लगाओगे तो parent chain की length जो होगी वो दुबार असे क्या हो जाएगी 4 हो जाएगी ठीक है और repetition हो जाएगी तो यह जो subsequent time को condors पे कभी नहीं लगाएं नहीं तो parent chain की length क्या हो जाएगी सेम हो जाएगी चलिए चलते हैं अगले question की तरफ in the next question माली जी आपको यहाँ पे दिया है C5 H10 ठीक है अब C5 H10 में अगर आप double bond equivalent की value निकालोगे आप video को pause करके try भी कर सकते हो तो यहाँ पे इसको अगर आप निकालोगे इसकी db value that will come out to be 1 ठीक है अब db value अगर 1 given है इसका मतलब 2 possibility हो सकती है या तो इसमें ring होगी ring है तो इसके इंदर pi 1 नहीं होगा या इसके इंदर pi 1 होगा तो ring नहीं होगी ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले ring जो structures है उनको बनाते हैं तो दीखे सबसे पहले let us start with the biggest ring possible सबसे बड़ी ring कौनसी possible है cyclopentane possible है then यहाँ पे possibility क्या है cyclobutane, cyclobutane आते ही एक carbon बचेगा और उसको हम यहाँ पे किसी भी carbon पे लगाएंगे एक ही बात है, चारो carbon same रहेंगे, ठीक है न, मला एक ही जैसी बात रहेगी, क्योंकि इसकी relative position same रहेगी, तो उसके बाद जब मैंने आपे cyclopropane मनाया तो मेरे पास कितने carbon बचे दो carbon बचे, यानि या तो मैं उसको ethyl के रूप में लगा सकता हूँ या दो methyl के रूप में उसको लगा सकता हूँ अगर मैंने उसको ethyl के रूप में लगाया तो कुछ ऐसा आएगा और अगर मैंने इसको methyl के रूप में लगाया तो एक possibility क्या होगी या तो यह होगा, उसी carbon पे दो मिधायल लगे होंगे या यहाँ पर क्या हो सकता है girls and boys या यहाँ पर हो सकता है adjacent positions पर उनको place किया गया है तो इस तरह के 5 cyclic structures possible यहाँ पर आपने देखा अब हम बात करते हैं open chain structures की तो देखिए open chain structures जो है वो कैसे होते हैं सबसे पहले start with the biggest chain possible सबसे लंबी chain से start करें अब इसके बाद या लगाएंगे इसके अंदर pi 1 लगाएंगे अब pi 1 आप last में लगाते हैं तब मज़ा आएगा तो पहले अपने इनके structures डॉग कर लेते हैं फिर अपने 4 किया तो 4 carbon की parent chain में एक methyl कहा लगाएंगे या तो यहां या यहां लगाओगे एक ही बात है ठीक आप बना के देख लेना एक ही बात है ये भी 2 methyl butane आ रहा है और वो भी 2 methyl butane आ रहा है अब इसके बाद मालने जी हम इसको further shorten करते हैं तो यह पर हमारे पास 2 carbon बचेंगे बस एक चीज़ का दिहान रखना आप उनको दोनों को ethile यानि इस तरीके से drop मत करना योगि ये common mistake है ये और ये ये दोनों same ही है इसके बाद अगर मालने जीए मैंने दोनों carbon को अलग अलग लगाया यानि इस तरीके से लगाया तो भी लगा सकते हैं अब सिर्फ इस से काम नहीं चलेगा मुझे यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा pi bond लगाना पड़ेगा pi bond अगर मैं लगाऊंगा तो pi bond सबसे पहले मैंने यहाँ लगाया second possibility is pi bond मैंने यहाँ पर लगाया अब इसके बाद जो pi bond आएगा वो क्या आएगा same position माले जाएगा relatively उस भो भी क्या होगा two pentene रहेगा और वो भी भाई रहेगा now यहाँ पर अगर मैं pi bond लगाता हूँ तो तो देखें तो देखें तो this will be three methyl butene यह होगा three methyl butene और यहाँ पर देखें तो क्या आएगा यहाँ पर आएगा two methyl beauty क्या आएगा two methyl beauty राएगा तो यह और यह these are not same यह लगते एक जैसे हैं पर एक होते नहीं है इसके बाद यहाँ पर अगर मैं pipe bond लगा हूँगा तो विचारा carbon जो है उमर जाएगा परिशान हो जाएगा क्योंकि carbon जिन्दिगी में कितने bond बनाता है चार bond बनाता है और क्या उसने गलती का कर दी पांच bond बना लिए इससे हमें क्या सीख मिलती है कि यह उकाद से ज़्यादा bond नहीं बनाने चाहिए तो carbon 4 bond बना सकता था तो यहाँ पर आपने देखा total open chain structures कितने आए 1,2,3,4,5 यानि total 5 तो यहाँ पर आए और 5 यहाँ पर आए total कितने आए 10 structures are possible चलिए चलते हैं अगले question पर उस पर मजाएगा आपको और let us see the next question देखे next question में आपके सामने हमने लिया है मान लिजिए लिया है C3 F, C, L B, R, I यह लिया है और C3 F, C, L, B, R, I में आपको क्या करना है आपको बताना है कितने इसमें L-Kines possibility यानि सारी possibility नहीं बतानी आपको सिर्फ L-Kines की possibility बतानी है ठीक है सबसे पहले इसका double bond equivalent की value निकालते है तो देखे इसकी double bond equivalent की जो value आएगी that will come out to be 2 वो आपने काल के देख सकते हो वो कैसे आएगी वैसे C plus 1 में यानि 3 plus 1 रहेगा कितना आएगा 4 minus of H plus X X कितना है आपको टोटल हेलोजन कितने है 4 ठीक है divide by 2 तो 4 by 2 करोगे तो 2 आएगा 3 plus 1 4 आएगा यानि DB value 2 आएगा अब 2 में there are many possibilities और होगा क्योंकि टोटल कार्बन कितने है 3 और हलोजन स्पेरेंट चेन का हिस्सा नहीं बन सकते है क्योंकि हलोजन multiple bond नहीं बना सकते एक बार में एकी bond बना सकते है तो यह यहाँ पर अपने सामने आ गया अब यहाँ पर कार्बन की एक valency free है और यह जो कार्बन की कितनी valency free है 3 valency free है अब खुदी सोचिए आपने पास टोटल आटम कितने अवेलेबल है 4 अवेलेबल है ठीक है तो मान लीजिए मैंने यहाँ पर क्या लगाया फ्लोरीन लगाया तो यहाँ पर क्या आएगा chlorine, bromine and iodine ठीक है न तो इस तरह की possibility कितनी आएगी there will be 4 possibilities क्योंकि एक बार F की बज़ा यहाँ पर क्या आएगा CL तो बागी 3 atoms यहाँ आएगे एक बार यहाँ ब्रोमीन आएगा तो बागी 3 atoms में आएगे और एक बार iodine यहाँ आएगा तो देरा 4 L kinds which are possible है सही है तो आपको overall जो यह process है इस process में सबसे पहले क्या करते हैं DB value निकालके possibilities के बारे में सोचते हैं और possibilities के बारे में सोचने के बार एक एक करके हम सारी possibilities को form करते हैं चलिए करते हैं एक और question इस question में आपको बताना है कि total structural isomer कितने आएंगे यह question बहुत अच्छा है C4H7Cl आपको दिया हुआ और आपको बताना है total structures कितने हैं इसमें आएंगे तो देखिए आप वीडियो को pause करके try कर सकते हैं उसको यहीं पर तो देखते हैं आप में से किस-किस ने इसको सही किया होगा इसका db value आप निकालोगे तो that will come out to be 1 अब 1 में आप पर possibility क्या हो सकती या तो cyclic होगा या open chain होगा अगर मैं cyclic बनाता हूँ तो सबसे बड़ी ring की जो possibility आएगी that is 4 membered और 4 के बाद कौन सी आएगी 3 membered that is cyclopropane अब chlorine मैं कहा कहा लगा सकता हूँ तो देखिए chlorine मैं इसमें एक ही position पे लगा सकता हूँ यानि एक ही chloro cyclobutane या possible है यहाँ पे मैं कितनी position पे लगा सकता हूँ मैं आपे 3 positions पे लगा सकता हूँ यह आपको द्यान रखना बहुत ज़रूरी पड़ेगा कि यह position और यह position क्या है equivalent है बिल्कुल एक जैसी है और उससे जो अमारे product आएंगे उनके structure सेम आएंगे अब यह आने के बाद यह हो गया हमारा cyclic में possibility अब हम इसके बाद क्या करेंगे open chain में देखिए चार carbon में एक possibility यह है और अगर 3 carbon की बात करें तो यह है लेकिन अब इसमें pi bond भी तो आएगा क्योंकि db value कितना है 1 है तो यहाँ अगर pi bond मैंने लगाया या मान लिजिए मैंने pi bond यहाँ लगाया और इसमें pi bond इन तीनों positions में मैं किसी पे भी लगा सकता हूँ अब मुझे लगाना है इसमें halogen तो यहाँ पे मैं कहां कहां halogen लगा सकता हूँ एक तो यहाँ लगा सकता हूँ एक यहाँ लगा सकता हूँ एक यहाँ लगा सकता हूँ और एक यहाँ लगा सकता हूँ चार possibility यहाँ पे कितनी possibility यहाँगी दो possibility यहाँगी जैसे यहाँ पे और यहाँ पे और इसमें देखे तो एक possibility यहाँ पे आएगी और एक possibility यहाँ पे आएगी अब देखिए यह और यह possibility same है और यह possibility same है इनी चीजों का आपको खयाल रखना होता है You have to be cautious आपको छोटी छोटी बातों का खयाल रखना होगा तब ही बड़े बड़े काम आप कर पाओगे उसके बाद यहाँ पे देखो यह और यह position same है यहाँ पे गलती से ही मत लगा देना यहाँ पे गलती से लगा दिया तो carbon के कितने bond बन जाएंगे 5 बन जाएंगे और वकात से जादा bond नहीं बनाने चाहिए तो overall यहाँ पे कितने हमारा answer आया आप देखो एक मैं तुम्हें question देता हूँ वो आपको solve करना है ठीक है ना और जो यह वीडियो है इस वीडियो के जो वीडियो में comment section है उसमें public comment में डालूँगा कुछ time के बाद मलब जो answer होगा उस particular question का ठीक है और देखते हैं किस-किस का वो सही आता है ठीक है ना वो question बहुत challenging नहीं है पर ठीक question है बलकि दो question में दे रहा हूँ दोनों के answer मैं public comment में डालूगा ठीक है गाइस तो वो question है एक तो है C2H4O2 इसके आपको cyclic structures बताने हैं C2H4O2 के cyclic structures बनाने हैं और एक आपको C4H6 के जितने भी structures हैं वो आपको draw करके देखने हैं देखता है C2H4O2 के cyclic structures और एक है C4H6 के cyclic structures नहीं C4H6 के आपको total बताने हैं और C2H4O2 के only cyclic बताने हैं तो चलिए मैं पूरी strategy को finally summarize करता हूँ सबसे पहले आपको db value निकालना है निकालके आपको possibilities देखने हैं और एक एक possibility को one by one draw करना है start with the biggest ring दिरी दिरी रिंग को छोटा करें branches दिरी दिरी लगाएं सोस समझके लगाएं ठीक है similarly open chain में भी आप इसी तरीके से कर सकते हैं और बस आपका presence of mind अच्छा होना चाहिए बहुत ज़रूरी है ओके गाइस तो बस ऐसे ही पढ़ते हैं फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बबाई टेक केर और लव यू आल